मेहरबानों, अभी रागनी चल रही थी कि जब पद्मावत चंदेरी में पहुंच जाती है, हवाला देखती है कि बादल की शादी होने वाली है, मोड़ सर पे रखा हुआ है, घोड़ी पर सवार है, घुड़चढ़ी हो रही है, बारात जा रही है, औरतें गीत गा रही है। बातें करूं तो कैसे करूं, गीत उठा लेती है, गीत के माध्यम से सारा हवाला बता देती है। बादल, रिश्ते में तेरी मामी लगती हूं, चित्तौड़गढ़ से आई हूं, तेरे मामा की तेरे मामा को कैद कर लिया है उस खिलजी ने, और मेरा डोला मांग रहा है, जब तक डोला नहीं जाएगा जब तक तेरे मामा की कैद नहीं छुड़ेगी, तेरे पास में मदद लेने के लिए आई हूं। मेहरबानों, जब अपन मामी के इस गीत को सुनता है, सर से मोड़ को उतार करके खूंटी से टांग देता है और वो क्षत्रिय राजपूत अपने हाथ में तलवार ले लेता है कि अगर जिंदा रहा तो आकर के शादी को रचाऊंगा, लेकिन पहले अपने मामा की कैद को छुटा करके लाऊंगा। मेहरबानों, जब इस तरह से हाथ में तलवार देखती है, खूंटी पे टका मोड़ देखती है, बादल की मां सामने आकर के खड़ी हो जाती है और न्यू कहने लगी, रे बादल, मुझे पता है रंडापा क्या चीज होती है। जिस भीम सिंह को तू छुड़ाने के लिए जा रहा है, जिसे बार बार कह रहा है कि मैं अपने मामा की कैद को छुटाऊंगा, याद कर उस दिन को, इस तरह से ही धोखे से तेरे पिता की हत्या इस भीम सिंह ने कराई थी। ये वही भीम सिंह है। मेहरबानों, आंखों में लहू उतर आता है बादल के और न्यू कहने लगा, मां वैसे तो तू छतरानी बनती है, बात बात पर गर्व करती है कि मेरा बादल शेर है, कल को यानी शानी बुढ़ी ठेरी तेरे ऊपर थूकेंगे, न्यू कहेंगे लानत है तेरे शेर पर, तेरी भावज को तो पठान उठा करके ले गए और तू बात करती है गर्व और गुमान की, चाहे कुछ भी हो जाए मैं अपने मामा की कैद को जरूर छुड़ा करके लाऊंगा। मेहरबानों, अपनी मां को क्या समझाता है वो बादल, रागनी के द्वारा क्या लिखा। हाँ, न्यू बोला रे छोड़ूंगा मां मैं और ये सफर सुहाना, और छोड़ूंगा मां मैं सफर सुहाना,
छोड़ूंगा मां मैं सफर सुहाना।
शादी नहीं करनी मुझे,
शादी नहीं करनी मुझे,
दिल्ली को जाना,
छोड़ूंगा मां मैं सफर सुहाना, छोड़ूंगा मां मैं सफर सुहाना।
और खिलजी की बदफैली ने मैं छुड़ा के रहूंगा,
खिलजी की बदफैली ने मैं छुड़ा के रहूंगा।
और वीर है भतेरे उसको समर में कहूंगा,
वीर है भतेरे उसको समर में कहूंगा।
गति ना सहूंगा तेरे,
गति ना सहूंगा तेरे
पीहर का उलाना,
छोड़ूंगा माँ मैं सफर सुहाना, छोड़ूंगा माँ मैं सफर सुहाना।
और इस रागनी पे खुश होकर के परम आदरणीय हेम सिंह सैनी जी, फुल स्टाफ एक सौ पंद्रह नंबर आड़ती, वो भी पांच सौ रुपए से हमारी पार्टी का सम्मान कर रहे हैं। एक बार जोरदार ताली उनके लिए भी होनी चाहिए। बहुत बहुत धन्यवाद। एक सौ एक रुपए हमारे धनखड़ साहब मचकर से, वो भी एक सौ एक रुपए से मान सम्मान कर रहे हैं, उनका भी बार बार धन्यवाद करते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। मेहरबानों, किस तरह से अपनी मां को समझाने लगा वो बादल, मां अगर मेरा मामा किसी हिंदू की कैद में पड़ा हुआ होता तो मैं शौक से शादी को रचाता, लेकिन बात आज धर्म की है और अपने धर्म को बचाने के लिए चाहे मेरे प्राण न्यौछावर हो, मैं जाऊंगा जरूर। किस तरह से क्या समझाने लगा, क्या और हिंदुओं की कैद में, भाई हिंदुओं की कैद में जो होता मामा मेरा,
हिंदुओं की कैद में जो होता मामा मेरा,
और शादी को जाता री माता बांध के न सेहरा,
शादी को जाता माता बांध के न सेहरा।
हो सतियों का डेरा मुझे,
सतियों का डेरा मुझे
पड़ेगा रखाना,
छोड़ूंगा मैं सफर सुहाना, छोड़ूगा माँ मैं सफर सुहाना।
क्या बात है ये? हाँ, हाँ। इस रागनी की अंतिम कली रह रही है और लास्ट कली के माध्यम से वो बादल मां को समझाने लगा, मां कल को तू अपने पीहर में जाएगी और जब जाकर के जिस गर्व और गुमान से तू मेरी बड़ाइयां करती है, कहती है मेरा बादल शेर है, कल को वहां की बुढ़ी ठेरी यानी शानी तुझे कहा करेंगी, कहां गया तेरा आज शेर, कहां गया तेरा दिलेर, तेरी भावज को तो वो पठान उठा करके ले गए। और बात करती है शेरों की, किस तरह से समझाने लगा, क्या कहता बोला। और वीर सिंह उल्हाना देंगी, वीर सिंह उल्हाना देंगी, और तुझे यानी शानी,
वीर सिंह उलाना देंगी तुझे यानी शानी,
तेरी भावज ने पठान लेके बणी छतरानी,
भावज ने पठान लेके बणी छतरानी।
हे सुन के मैं कहानी सारा,
सुन के मैं कहानी सारा,
थूकेगा जमाना,
छोड़ूंगा माँ मैं सफर सुहाना, छोड़ूंगा माँ मैं सफर सुहाना।
हे शादी नहीं करनी मुझे,
शादी नहीं करनी मुझे, मेरा दिल्ली को जाना, छोड़ूंगा माँ मैं सफर सुहाना, छोड़ूंगा माँ मैं
सफर सुहाना।